तो उत्राखन सरकार ने देवस्तानम बोट को भंग करने का एलान कर दिया है बता दे कि चार धामों के तीर्थ पुरोहित लंबे समय से देवस्तानम बोट को भंग करने की मांग कर रहे थे साल 2022 में आने वाले विधानसवा चुनाओं से पहले सियम पुशकर सिंग धामी के फैसले को लोग काफी एहम मान रहे हैं उत्रकन सरकार ने देवसानम बोट को भंग करने का एलान किया है चारो धामों के तीर्थ पुरो ही लंबे समय से देवसानम बोट को भंग करने की मांग कर रहे थे विधान सवा के शूइत कालीन सत्र में इस एक्ट को कैंसिल किया जाएगा वह एक चुनाओ से ठीक पहले स्रियम पुषकर सिंग धामी के इस फैसले को काफी अहम माना जा रहा है राज सरकार के इस फैसले से इतै हो गया है कि मुक्यमंत्री धामी अब आने वाले विधान सवा चुनाओ को बेहत गंभीरता से ले रहे हैं और उन्होंने पहाड की सियासी नफ्स वी समझ ली है देवस्तानम एक्ट को अगर वापस नहीं लिया जाता तो बीजेपी को सियासी नुकसान होने का अंदेशा था पिछले दिनों देवस्तानम बोर्ट को लेकर लगातार विभिन विभिन परकार के सामाजीक संगठों ने तीर परोथों ने हाक हकुग धारियों ने और जो पंडा समाच के लोग हैं, तीर्थ पोई समाच के लोग हैं बीविन परकार के जो हमारे जन्पतिनदी थी हिर हमने सभी से बात करी है सभी के सुजाव आये हैं सभी के विचार आये हैं और इसके साथ-साथ मन्हौरकान. जो हमने उनके इस तर पर एक उच्चिस्तरी समीती बनाई थी उस कमिटी ने भी अपनी रिपोर्ट हमको दे दी है हमने सारे बिचार करते हुए हमारी सरकार ने निर्णे लिया है कि हम इस अधिनियम को वापस ले रहे हैं और आगे चलकर हम सभी से बात करके जो भी उत्राख पर निश्वाना साधना शुरू कर दिया है पूर्मुक्यमंत्री रावत का कहना है कि बीजेपी ने जिस तरह से देवसानम बोट को भंक करने की बात कहकर रोल बैक किया है उससे जाहिर है कि अब भाजपा जनता का विश्वात खो चुकी है वह आम आदमी पार्टी ने दे पर हार दिखाई दे रही है चुनाव में उनको लग रहा था है कि हम हार रहें तो आशन हार से भैवी सरकार का यह कदम है एक्टीर्थ प्रोवित्यों की विवेगशी जनमत की और कॉंग्रेस की जीत है और सरकार इसमें एक घमंडी अहंकारी व्यक्षित्त्यों के रूप म और घमंड किसी का हो उसको नीचा देखना पड़ता है आखिरकार सभी तीर्थ पुरहतों का संगर्ष काम आया और इस एहंकारी सरकार को यह देवस्तानम बोर्ड का जो बिल है वह आपिस लेना पड़ा इसके लिए सभी तीर्थ पुरहतों को बहुत-बहुत बदाई क्यो दिया इसके साथ ही उन्होंने एक तीर से कई सिकार किये हैं जहां मुक्मंत्री पुसकर सिंग्धामी ने अपनी एक मजबूत नेता के तौर पर इमेज को बनाया है वहीं विपक्ष के हाथों बैठे-बिठाय मिल गए सियासी मुद्दे को भी खत्म किया है अब देखना य ही कई नेता वाह वाही लूटने की कोशिश्च कर रहे हैं हलाकि पूर्व सियम तरबेंस जिग्रावत ने धामे सरकार के स्पैसले से किनारा कर लिया है उन्होंने कहा है कि मैं तो मुस्कराब नहीं सकता तुम्हारा सामने है देवस्थानम बोर्ड को भंक करने के राज सरकार के फैसले को उत्राखन बीजेपी के प्रदेश सद्यक्ष मदन कौशिक ने उसका स्वागत किया है मदन कौशिक ने कहा है कि यदि कोई निर्ले जनहित में वापस भी लेना पड़ता है तो उसे स्थाजिता से स्विकार किया जाना चाहिए निज्वन इंडिया के विशेश्ट समाधाता सुदीब जैन ने इस बावत मदन कौशिक से खास बाच्षित के देखे उत्राखंट सरकार ने आखिरकार 30 तौंबर के दिन देवस्थानम बोर्ड के मसले पर अपना मत इस्पष्ट कर दिया है सरकार ये बेवस्थाब वापस लेने जा रही है हमारे साथ भारती जनता पार्टी के अद्धिक्च उत्राखंट के मदन कौशिक जी से पूछते हैं कि आखिर ये जवाद निर्णे आया इसको कैसे देखते हैं और क्या चुनाओं से पूर्व इसे कोई राजनेतिक स्टंट क्यों न माना जाए अधिक जी आज जो फैसला आया तीर्थ पुरोईतों की मंसान सवार सरकार ने फैसला ले लिया आप इसे कैसे द देता हूं और सभी उससे जुड़ेवे लोगों को बढ़ाई देता हूं कि आपकी भावना करूप ये निर्णे वापस लेना पड़ा तो इसमें बुराई नहीं है लेनी चाहिए और हमने लिया तो ये उत्राखन बारती जंता पार्टी के दिक्समदनकौशिक हैं जिनका क भावनाओ के नरूप फैसला वापस लेना पड़ता है तो उसे लिया जाना चाहिए और हमने लिया भी है। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से हमारे साथ देने वालों लोगों ने इस पर बड़ा भिरूत किया और आज धामी सरकार घुषणा करने के नतीजे पर पहुंची सरकार धामी जी ने कहा कि हम इसको खतम करते हैं। सरकार को हम स्रिय ने दे सकते हैं। प्रेमी जितने भी हिंदृत वादी नोग हैं। तब भी यहां लोगों को सस्ती विजली 24 घंटे नहीं मिल पाती है। क्या क्वालिती एजूकेशन देना सरकार की जिम्हदारी नहीं है। प्रेमों के लिए बेटी बन गई अभी शार। क्या क्वालिती एजूकेशन देना सरकार की जिम्हदारी नहीं है। प्रेमों के सारे गोस्ना पत्र निकाल लो। और आम आदमी पार्टिय अब तक जितने चुनाव लड़ी है अब हमारे भी गोशना पत्र निकाल लोगों और उसके बाद देखो इन तीनों पार्टियों में से कौन सी ऐसी पार्टिय है जिसने अपने गोशना पत्र के अंदर जनिता से किये हुए वाइदों को पूरा किया उसके बाद अगर आपको लगे किया आमादी पार्टिय अके लिए ऐसी पार्टिय है जो अपने वाइदों को पूरा करती है तो उत्राखंड के अंदर दो हजार वाइस में आम आभी पट्टी को चुन कर लाओ उत्राखंड में गंडा समर्थन मूल में करीब 30 रुपए का इजाफा और सितार गंज चुनी मिल के शुरू होने पर सियम आवास में किसानों ने मुकमेंटरी पुष्का से घाबी और मंतरी अतिश्रा नंद का समान समारो हुकाय उजित किया इस मुकमेंटरी ने कहा कि किसानों के लिए सरकार हर मदद को तयार है वहीं किसानों ने भी सरकार के इस फैसले का स्वागत किया हमारी कांग्रेस के समय में जो सुगर मिले बंद की गई थी हम उनको चलाने का काम कर रहे हैं इसी से आप अनुमाल लगा लिजिए हम किसानों के गन्ना किसानों के साथ है और परदेश के किसानों के साथ है किसानों को बहुत सुक्राम नहीं देता हूं कि जो हमारे गन्ना अतवदक बड़ा परिस्तरम करके अपना गन्ना हुगाते हैं है और उन्के गन्ने का उचित मुल्ला प्रोस्तां हुं हम matches है थी ते हमारी सरकार में तैह किए है कि 355 पर पर्रती कॉंटल के हिसाब से जो अबनी प्रजावती कि खिरने हैं कर अदivent छक्रप observations उनking में स channels में फिक्स किए है और साथ में जो किर्थस्ति गयारा कि अधिक किसान नुड़ा था उस भाड़े को हमने कम किया है शाड़े नौ रूपे किया है सब मिलाकर उनतीस रूपया पचास पैसा पिछली वर्स की तुल्णा में हमारे किसानों को अधिक मिलेगा मैं इसके लिए सभी किसान भाईएओं को बहुत अपनी सुन्ता बुलतिन मेफ लाले ताहिन वसका